तो डियर स्टूडेंट, आज की यह video B A B S C B com के 4th semester वाले स्टूडेंट के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है, जिनको co-curricular यानी कि अनिवार्य प्रश्न पत्र की परीक्षा देनी है और अनिवार्य प्रश्न पत्र 4th semester में है physical education and yoga, इसकी परीक्षा आपको देनी ही देनी होगी। और ये एम सी क्यू बेस पे परीक्षाएँ होती हैं। और पहला पेज आपको जब परीक्षा देने जाएंगे तो कुछ इसी प्रकार का मिलेगा। यहाँ पर आपको रोल नंबर फिल करना होगा, यहाँ पर आपको M R sheet number fill करना होगा, जो कि आपको एक शीट मिलेगी उसी में लिखा होगा, वही आपको यहाँ पर लिखना होगा, ठीक है। और ऐसे ही पेपर होगा, ठीक है। वहाँ पर ऐसे लिखा होगा B A B S C B com 4th semester, ठीक है, देखो लिखा होगा ऐसे ही। और कंपलसरी सब्जेक्ट लिखा होगा, physical education and yoga लिखा होगा, ठीक है। और इसी प्रकार के क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। ये पूरी पूरी पीडीएफ मैंने आंसर सही तैयार कर ली है मॉडल पेपर की, वो भी आपको देने वाले हैं। और साथ साथ में मैंने कुछ और भी महत्वपूर्ण प्रश्न तैयार किए हैं जो कि आपको लोगों के समक्ष प्रस्तुत करेंगे। तो आज की इस वीडियो का सबसे, सबसे पहला प्रश्न है कि उत्तम स्वास्थ्य को निर्धारित करने हेतु व्यक्ति को प्रतिदिन समय सॉरी प्रतिदिन सामान्य रूप से कितने मिनट तक व्यायाम यानी कि एक्सरसाइज करने की सलाह दी जाती है। तो आप लोगों को बता दूं, ये क्वेश्चन कई बार रिपीट हो चुका है, तो इस बार भी पूरी उम्मीद है फंसेगा फंसेगा, ठीक है। सही जवाब हो जाएगा 20 से 30 मिनट उनको एक्सरसाइज करनी चाहिए, कोई भी आम व्यक्ति है उसको, ठीक है। अगला क्वेश्चन कि अवसाद के क्या लक्षण हैं। अवसाद के लक्षण होते हैं नशीले औषधियों का उपयोग करना, ठीक है, और ऊर्जा की कमी, आशावाद की भावना, ये सब क्या है, ये आशावाद के लक्षण हैं, ठीक है। ध्यान रखेंगे, सही जवाब इसका हो जाएगा उपयुक्त में से सभी, ठीक है। अगला कि संक्रामक रोग का मुख्य कारण क्या है। तो संक्रामक रोग के मुख्य कारण जो हैं वो है भैया दूषित भोजन और दूषित हवा। ये आपके संग, अगर आप लोग दूषित हवा अगर आपको मिलेगी, भोजन मिलेगा तो आपको बहुत सारे संक्रमण रोग हो सकते हैं। तो इसलिए सही जवाब इसका सा नंबर हो जाएगा, अ और आ और बा दोनों, क्योंकि ये दोनों मुख्य कारण हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है कि एक दिन में कम से कम कितना पानी पीना चाहिए। तो ध्यान रखेंगे, इस समय गर्मी चली रही है, आप सभी को मालूम है कि एक दिन में कम से कम आपको आ, 7 से 8 गिलास पानी पीना चाहिए, और इस माने तो 3 से 4 लीटर कम से कम, वरना इस समय तो 4 से 5 लीटर पीना ही पीना चाहिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि व्यायाम यानी कि एक्सरसाइज को सामान्य रूप से प्रशिक्षण के रूप में वर्णित किया जाता है, इसमें क्या सम्मिलित होना चाहिए। तो इसमें सम्मिलित होना चाहिए <clears throat> फेफड़ों का परिश्रम, हृदय का परिश्रम, मांसपेशियों का तनाव, ये सब इसमें इंक्लूड, ठीक है, होना चाहिए, इसलिए सही जवाब दा हो जाएगा। अगला है कि स्वस्थ जीवन शैली से व्यक्ति का आ, क्या सही रहता है। तो स्वस्थ एक परफेक्ट अगर आपका हेल्थ रहेगा तो उससे आपका जो स्वास्थ्य है सही रहता है, आत्मविश्वास भी बना रहता है, आत्मविश्वास हो जाता है, अधिक ऊर्जावान महसूस करते हैं, ठीक है, अगर आप परफेक्ट रहते हैं, स्वस्थ रहते हैं तो। इसलिए सही जवाब इसका हो जाएगा उपयुक्त में से सभी, क्योंकि ये सभी चीज़ें होती हैं, ठीक है। उत्तम जीवन शैली के घटक बताइए। तो उत्तम शैली उत्तम जीवन शैली के घटक है जीवन में संतुलन, सुरक्षित पर्यावरण मिल रहा, शारीरिक क्रियाएं चल रही हैं। तो भैया उत्तम जीवन का घटक यही सब है, जीवन में संतुलन, सुरक्षित पर्यावरण, शारीरिक क्रियाएं, इसलिए सही जवाब उपयुक्त में से सभी होगा द नंबर। अगला है कि एक औसत व्यक्ति को एक दिन में कितने मिनट पैदल चलना चाहिए? तो ध्यान रख लीजिए, ध्यान रखेंगे आप सभी और आपको जानना भी चाहिए। तो आपको कम से कम 20 मिनट पैदल प्रतिदिन इंसान को चलना चाहिए, ठीक है। आ नंबर सही जवाब होगा, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि स्वस्थ व्यक्ति के लिए निम्नांकित में से कौन सा कारक अनिवार्य है? तो एक स्वस्थ व्यक्ति के लिए जो अनिवार्य कारक इंपॉर्टेंट है वो व्यक्तिगत स्वच्छता, यानी कि अपना स्वच्छता बनाए रखें और अच्छा भोजन करें, संतुलित परफेक्ट और टीकाकरण कराएं, ठीक है। इसलिए सही जवाब इसका हो जाएगा द नंबर. ये सभी आप लोगों के लिए कारक अनिवार्य है, इसलिए द हो जाएगा, ठीक है। अगला है कि शुद्धि क्रिया में धौती का क्या अर्थ है? तो शुद्धि क्रिया में धौती का जो अर्थ होता है वो होता है आंतरिक सफाई, यानी कि अंदर की सफाई। अगला कि वस्त्र शब्द किससे संबंधित है? तो वस्त्र शब्द जो है वो आपके शुद्ध क्रिया से संबंधित है, सा नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न प्रस्तुत है, ध्यान सुनेंगे कि प्राणायाम के घटक कौन है? तो प्राणायाम के घटक का नाम बताना है, सही जवाब इसका हो जाएगा सा नंबर पूरक प्लस कुंभक प्लस रेचक। ये क्या है? प्राणायाम के घटक हैं, ध्यान रखेंगे, सा नंबर सही जवाब हो जाएगा। प्राणायाम में पूरक का क्या अर्थ है? तो प्राणायाम, ठीक है, प्राणायाम में जो पूरक होता है, ठीक है, इसका अर्थ ये होता है कि सांस अंदर लेना, जैसे आपने छोड़ते, जैसे कि आप, आप लोग ऑक्सीजन लेते हैं, ओके, उसके बाद कार्बन डाइऑक्साइड निकालते हैं, लेकिन यहाँ पर सांस अंदर लेने का मतलब होगा कि ऑक्सीजन आप अंदर ले रहे हैं तो उसको पूरक कहा जाएगा। प्राणायाम में पूरक का अर्थ होता है सांस अंदर लेना। अगला है कि यहाँ पर बहुत सारे योगा, जो योग करते हैं लोग, योगा करते हैं, उसके आसन से संबंधित क्वेश्चन है, ठीक है। पद्मासन किस योग से संबंध, ठीक है, पद्मासन किस योग मुद्रा में आता है? तो पद्मासन जो योग है, ध्यान रखेंगे, ये आता है आपका ध्यान मुद्रा में। जब आप लोग किसी चीज़ भगवान का ध्यान करते हैं, फिर किसी चीज़ का आप लोग अंदर ही अंदर ध्यान करते हैं, एकाग्र कहीं दिमाग लगाते हैं, ठीक है, तो उस से उत्तर हो जाएगा ध्यान मुद्रा। अगला कि कोबरा सांप या सर्प मुद्रा किस आसन को कहा जाता है, ठीक है, तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा, ये कहा जाता है भुजंगासन को, बा नंबर सही जवाब होगा। अगला कि योग शब्द का क्या अर्थ है? तो योग शब्द जो है इसका जो अर्थ होता है इन ऑप्शनों में से वो है जो क्या होता है बताइए कमेंट सेक्शन में, जोड़ना। अगला है कि अष्टांग योग में धारणा, ठीक है, कौन से चरण पर है? तो धारणा जिस चरण, चरण पे है अष्टांग योग, अष्टांग योग में धारणा जो है दूसरे चरण पे है, तीसरे में है, किसमें है? तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सात, छठवें चरण पे है, ध्यान रखेंगे। अगला है कि ज्ञान योग का क्या अर्थ है? तो ज्ञान योग का जो अर्थ है वो है ज्ञान और विवेक का योग, सही जवाब भी होगा। अगला है कि षष्ठ, ठीक है, षष्ठ कर्म अथवा शुद्ध क्रिया कितने प्रकार की होती है? तो ध्यान रखेंगे, इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सात, छः प्रकार की होती है। अगला है कि प्राणायाम में सांस बाहर छोड़ने का अर्थ क्या है? तो प्राणायाम में सांस छोड़ने का जो अर्थ होता है वो होता है रेचक, सही जवाब हो जाएगा ठीक है, सॉरी रेचक हो जाएगा आ नंबर। ठीक है, अगला है कि नेति क्या है, तो ध्यान रखेंगे जो नेति है उसको बोला जाता है शुद्ध क्रिया, सही जवाब बा होगा। अगला कि योगिक एनीमा क्या है, तो योगिक एनीमा जो है वो बस्ती है, सही जवाब आ होगा, जो कि आपके योगा से संबंधित क्वेश्चन है। अगला कि निम्नलिखित में से किसे धोकनी सांस कहा जाता है, तो धोकनी सांस जो है वो कहा जाता है भस्त्रिका को, सही जवाब दा होगा। ठीक है, अगला प्रश्न प्रस्तुत है आप लोगों के समस्त की ध्यान संकरा रास्ता है इनमें से कौन सा, तो ध्यान संकरा जो रास्ता है वो है जागृत होने का, सही जवाब इसका हो जाएगा बा नंबर। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा योगाभ्यास यानी कि योगा अभ्यास जो होता है विशेष रूप से मधुमेह में यानी मधुमेह जो रोग हो जाता है उसमें लाभकारी है। अगर आपको मधुमेह रोग है तो आप मंडूक आसन करिए, इंटरनेट पर सर्च कर लीजिएगा, आपको पता चल जाएगा कैसे करना है स्टेप बाय स्टेप, या गूगल पे या फिर यूट्यूब पे देख लीजिएगा। ठीक है, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला कि श्वास संबंधी अभ्यास किस नाम से जाने जाते हैं, तो श्वास संबंधी जो अभ्यास है वो जाने जाते हैं प्राणायाम के नाम से, सही जवाब इसका हो जाएगा सा नंबर। अगला है कि वह आसन जिसमें पैरों की आकृति कमल के फूल की पंखुड़ियों के समान होती है वो कौन सा आसन है, ठीक है, योग में, योगा में, तो उस आसन को कहा जाता है पद्मासन, सही जवाब आ होगा। अगला क्वेश्चन है कि वह आसन जो खाना खाने के तुरंत बाद किया जाता है, तो ध्यान रखना है खाना खाने के तुरंत बाद जो आसन किया जाता है उसको कहा जाता है व्रजास, ठीक है, व्रजासन, ठीक है, ये आप लोग कर सकते हैं खाना खाने के बाद। ठीक है, अगला है कि आसनों का राजा कौन है, यानी कि सबसे प्रमुख आसन कौन सा है, तो आसनों को जो राजा है, ठीक है, जो बहुत सारे भाई योगा करने के बहुत सारे आसन हैं, वो हाथ ऊपर कर कर, पैर नीचे कर कर, पैर तोड़ कर तोड़, ठीक है, मोड़ कर, पैर ऊपर करके, ठीक है, हाथ नीचे करके, इसी तरह के बहुत सारे आसन होते हैं। ठीक है, कमर को ठीक है, नीचे करके, ठीक है, कमर को मोड़ के, इसी तरह बहुत सारे आसन आसन होते हैं। तो, तो आसनों का जो राजा होता है कौन सा इन आसनों से, तो आसनों का राजा होता है पद्मासन, सही जवाब इसका बा होगा। अगला कि भगवान शिव किसके जनक हैं, तो भगवान शिव शिव जो है ध्यान रखेंगे योग के जनक हैं, सही जवाब इसका हो जाएगा सा नंबर। अगला कि निम्न में से कौन सा योग तीसरा अंग है, तो योग का जो तीसरा अंग है, तीसरा अंग जो कहा जाता है वो कहा जाता है आसन को, सही जवाब बा होगा, ध्यान रखेंगे। अगला कि सूर्य नमस्कार कितनी स्थितियां होती हैं सूर्य नमस्कार की, या फिर सूर्य नमस्कार के कितने चरण होते हैं, स्थिति या चरण दोनों का मतलब एक ही होता है, तो ध्यान रखेंगे सूर्य नमस्कार के जितने चरण होते हैं उनकी संख्या है बारह, सही जवाब दा होगा। अगला कि प्राणायाम में कितनी श्वास क्रियाएं की जाती हैं, तो प्राणायाम में श्वास क्रियाएं जो की जाती हैं उनकी संख्या जो है वो है तीन, सही जवाब बा होगा। अगला कि नियम अष्टांग योग का भाग कौन सा है इन ऑप्शनों में से, तो नियम अष्टांग का जो भाग है वो है दूसरा, सही जवाब आ होगा, ध्यान रखेंगे।
अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि पतंजलि योग पीठ कहाँ स्थित है, कहाँ पर, ठीक है, किस शहर में? तो पतंजलि योग पीठ जो है वो स्थित है हरिद्वार में। सही जवाब इसका होगा स नंबर। अगला कि महर्षि पतंजलि ने योग के कितने अंग बताए हैं या फिर पतंजलि के अनुसार योग को कितने भागों में डिवाइड किया गया है। दोनों क्वेश्चन का मतलब एक ही है, लेकिन आंसर जो है वो मतलब कि एक ही, मतलब क्वेश्चन दोनों अलग-अलग तरीके से पूछे गए हैं, लेकिन उत्तर एक ही होगा। सही जवाब आठ, बा नंबर। अगला कि योग का महत्व क्या है इन ऑप्शनों में से? तो योग का जो महत्व है इन ऑप्शनों में से वो है शारीरिक एवं मानसिक स्वास्थ्य, मतलब शरीर से भी आप लोग परफेक्ट रहेंगे, स्वस्थ रहेंगे, आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा प्लस मन से भी, ठीक है, इसलिए सही जवाब सा होगा। अगला कि कौन महायोगी है इन ऑप्शनों में से? तो इन ऑप्शनों में से जो महायोगी है, ठीक है, वो है महर्षि पतंजलि। सही जवाब होगा सा नंबर। योग संबंधित क्या है इन ऑप्शनों में से? तो योग संबंधित जो है वो है मोक्ष से, ठीक है, ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगला कि योगा अभ्यास में समावेश है किस चीज़ का? तो योगा अभ्यास में समावेश है समुचित व्यायाम का, समुचित श्वास क्रिया का, समुचित आहार का, इसलिए सही जवाब हो जाएगा द नंबर, उपर्युक्त में से सभी। अगला कि योगा आसन बढ़ाते हैं किसमें? तो योगा आसन बढ़ाते हैं रक्त संचार में, सही जवाब आ होगा। अगला कि योग का जनक कौन है या फिर योग सूत्र किसके द्वारा दिए गए हैं? तो योग का जो जनक है, ध्यान रखेंगे, प्रमुख प्रश्न है, वो है महर्षि पतंजलि ही जी। आ नंबर सही जवाब होगा। सही उत्तर इसका क्या होगा? आ नंबर, ध्यान रखेंगे। चलिए टिक कर लीजिए आप लोग। अगला है कि आसनों के नाम आधारित हैं किस पर? तो आसनों के जो नाम हैं आधारित हैं, ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, वो आधारित हैं जीव जंतुओं पर योग, ठीक है, आसनों के नाम जो आधारित हैं वो जीव जंतुओं पर आधारित है। सही जवाब सा होगा। योग का चौथा अंग कौन सा है? तो योग का जो चौथा अंग है वो है यम, सॉरी, योग का चौथा अंग की बात हो रही है, तो योग का जो चौथा अंग है वो है प्राणायाम। सही जवाब दा होगा। अगला कि कौन सा योग का मार्ग नहीं है इन ऑप्शनों में से? तो इनमें से जो योग का मार्ग जो नहीं है योग का, वो है तृप्त योग, ठीक है, यही जो है ये एक ऑप्शन है जो योग का मार्ग नहीं है। सही जवाब बा होगा, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि निम्न में से कौन सा योग हठ योग का अंग है? ठीक है, तो इसमें से जो हठ योग का अंग है वो है प्राणायाम, षष्ठ कर्म, आसन, इसलिए सही जवाब दा होगा। अगला कि योग का अंतिम अंग कौन सा है? तो योग का जो अंतिम अंग है वो है समाधि। महत्वपूर्ण प्रश्न, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है कि योग का प्रथम अंग कौन है? तो योग का जो प्रथम अंग है वो कहा जाता है यम को। सही जवाब इसका हो जाएगा आ नंबर। अगले क्वेश्चन, मतलब कि क्वेश्चन अलग-अलग तरीके से पूछे गए हैं, लेकिन इसका सही जवाब एक ही होगा। तो चलिए एक पढ़ लेते हैं कोई सा। चलिए ये वाला पढ़ देते हैं कि योग की यह परिभाषा किसने दी है कि मन के आवेगों को नियंत्रित करना योग होता है, ठीक है। तो ये जो लाइन है प्रमुख विद्वान और हमारे महर्षि पतंजलि के द्वारा कही गई। सर नंबर सही जवाब होगा। अगला कि योग का अर्थ क्या है इन ऑप्शनों में से? तो योग का अर्थ है शरीर, मन और आत्मा को परमात्मा से जोड़ने वाली क्रिया। सही जवाब आ होगा इन ऑप्शनों में से, ध्यान रखेंगे। अगला है कि गीता में योग की परिभाषा क्या दी गई है? तो गीता में योग की परिभाषा दी गई है योगा कर्म, ठीक है, कर्मसु कौशलम। सही जवाब आ होगा, आ नंबर यही गीता में बताया गया है योग का मतलब। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा योग गीता में वर्णित है इन ऑप्शनों में से? तो जो गीता में वर्णित है योग वो है कर्मयोग। सही जवाब आ होगा। अगला है कि चित्त लेट कर किया जाने वाला आसन कौन है? तो चित्त ले, लेट कर किया जाने वाला जो आसन है, ठीक है, वो आपको बताना है, ठीक है। तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर द, उपयुक्त में से सभी, क्योंकि सेतुबंधासन और सर्वांगासन, हलासन, ये सभी जो हैं वो चित्त लेट कर किए जाने वाला आसन है। सही जवाब द होगा। अगला कि वह आसन जो मधुमेह में भी लाभकारी है, ठीक है, तो उस आसन को कहा जाता है मंडूका आसन। सही जवाब हो जाएगा द नंबर. अगला है कि निम्नलिखित में से योग दर्शन पर पतंजलि द्वारा प्रतिपादित सूत्र क्या कहलाता है? ठीक है, तो पतंजलि द्वारा प्रतिपादित जो सूत्र है वो कहलाता है अष्टांग योग। सही जवाब द होगा। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि योग के द्वारा विकास होता है किस चीज़ का? तो योग के द्वारा जो विकास होता है वो होता है बौद्धिक का, मानसिक का, संवेगा, ठीक है, संवेगिक का। इसलिए सही जवाब इसका द हो जाएगा, ध्यान रखेंगे। अगला है कि षष्ठ कर्म है क्या? तो षष्ठ कर्म है इन ऑप्शनों में से यौगिक व्यायाम, सही जवाब आ होगा। अगला है कि प्राणायाम के तीन चरण कौन से हैं? तो प्राणायाम के तीन चरण जो हैं ध्यान रखेंगे, पहला है पूरक, कुंभक, रेचक। सही, सॉरी एक मिनट एक मिनट, प्राणायाम के तीन चरण की बात हो रही तो प्राणायाम के तीन चरण हैं पूरक, कुंभक, रेचक। सही जवाब ब नंबर होगा। अगला कि प्राणायाम के लाभ बताइए। तो प्राणायाम के जो लाभ है वो है उत्तम पाचन, उत्तम स्वास्थ्य, एकाग्रता। सही जवाब दा होगा उपयुक्त में से सभी। अगला है कि भ्रामरी प्राणायाम, ठीक है, प्राणायाम से शरीर का कौन सा अंग स्वस्थ रहता है? तो सही जवाब इसका है आ नंबर, मस्तिष्क स्वस्थ रहता है भ्रामरी प्राणायाम से। तो आप लोग यह करिए, किया करिए, क्योंकि आप स्टूडेंट हैं तो ये जरूर किया करिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन कि ध्यान उपयोगी है किस चीज़ में? तो ध्यान उपयोगी है आपका तनाव में। अगला कि पतंजलि योग पीठ की स्थापना किसने की है? तो पतंजलि योग पीठ की जो स्थापना की है उनका नाम है स्वामी रामदेव। सही जवाब आ होगा। अगला कि योगियों के लिए सर्वश्रेष्ठ आसन कौन सा है? तो योगियों, योगी जो लोग होते हैं उनका सर्वश्रेष्ठ जो आसन है उसको कहा जाता है सिद्धासन। सही जवाब सा होगा। अगला है कि शरीर की बुद्धि के लिए आवश्यक कौन सा आसन है? ठीक है, शरीर की शुद्ध के लिए जो आवश्यक है इन ऑप्शनों में से वो है, ध्यान रखेंगे शरीर की शुद्धि के लिए जो आवश्यक है वो षष्ठ कर्म क्रियाएं हैं, सही जवाब दा होगा। अगला है कि योग के अनुसार मानव शरीर में कितने चक्र होते हैं? तो योग के अनुसार मानव शरीर में जो चक्र होते हैं उनकी संख्या है सात, सही जवाब सा होगा। अगला क्वेश्चन कि महर्षि पतंजलि थे क्या? तो महर्षि पतंजलि जो थे वो योगी थे, सही जवाब आ होगा। अगला कि निम्नलिखित में से ध्यान को कौन सा योग कहा जाता है? तो जब आप ध्यान करते हैं तो उस योग को कहा जाता है आत्मयोग, सही जवाब इसका हो जाएगा सा नंबर। अगला क्वेश्चन है कि पारंपरिक भारतीय खेलों का मुख्य उद्देश्य क्या है? चलिए बताइए कमेंट सेक्शन में, पारंपरिक भारतीय खेलों का मुख्य उद्देश्य क्या है बताइए। सही जवाब इसका हो जाएगा मनोरंजन। फिलहाल इन ऑप्शनों में से तो मनोरंजन ही होगा, ठीक है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। अब बढ़ते हैं कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की ओर। है कि कंचे के खेल की विशेषता क्या है? तो कंचे के खेल की जो विशेषता है वो है, चलिए बताइए, वो है, ध्यान रखेंगे, समय सीमा की पाबंदी ना हुई, कोई निश्चित नियम का ना होना, मितव्ययी, क्योंकि भाई इसमें कुछ भी होता नहीं, ठीक, कोई कानून नियम कानून तो होता नहीं, सही जवाबदाह हो जाएगा। अगला है कि गिल्ली डंडा जो लोग खेलते हैं, बच्चे खेलते हैं, आपने भी खेला होगा शायद, तो गिल्ली डंडा फिर गुल्ली डंडा बोलते हैं, इसकी उत्पत्ति मानी जाती है कब से? तो इसकी उत्पत्ति मानी जाती है लगभग 2500 वर्ष पूर्व से। गिल्ली डंडा में आवश्यकता होती है किस चीज़ की? तो गिल्ली डंडा में आवश्यकता होती है दो छड़ियों की, सही जवाब आ होगा। अगला प्रश्न है कि गुल्ली डंडा में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? तो गुल्ली डंडे में खिलाड़ियों की जो संख्या होती है वो होती है, ध्यान रखेंगे, कोई सीमा निर्धारित नहीं है, किस कितने भी हो सकते हैं, दो तीन चार पाँच। अगला कि पारंपरिक खेलों का महत्वपूर्ण, पारंपरिक खेलों का महत्वपूर्ण है क्योंकि ये मस्तिष्क को मजबूत बनाते हैं, कम साधनों में पूर्ण मनोरंजन करते हैं, समाजीकरण में सहायता करते हैं, इसलिए सही जवाब हो जाएगा द नंबर, क्योंकि ये सभी चीज़ें इससे आपको मिलती हैं। इंडोर पारंपरिक खेल कौन सा है? तो इंडोर में खेले जाने वाला जो खेल है इनमें से कोई नहीं, क्योंकि घर के अंदर कोई नहीं खेल कर सकते आप लोग, ठीक है। अगला कि शारीरिक शिक्षा तथा मनोरंजन की राष्ट्रीय नीति कब तैयार की गई थी? तो ये तैयार की गई थी, ध्यान रखेंगे, सन उन्नीस सौ इक्यानवे में, सही जवाब सा होगा। मनोरंजन का आधुनिक उपकरण कौन सा है इन ऑप्शनों में से? तो मनोरंजन का आधुनिक उपकरण जो है इन ऑप्शनों में से वो है भैया कंप्यूटर। अगला है कि मनोरंजन प्रदान करने वाली संस्था कौन सी इन ऑप्शनों में से? तो मनोरंजन प्रदान करने वाली जो संस्था है इन ऑप्शनों में से वो है उपरोक्त में से सभी, फिटनेस केंद्र भी, योग कक्ष भी है, एरोबिक केंद्र भी, इसलिए सही जवाब दा होगा। अगला है कि रिएक्शन शब्द किस शब्द से बना है? तो रिएक्शन शब्द जो है ये आपका रिएक्ट शब्द से बना, बा नंबर सही जवाब होगा, ठीक है, ओके। तो इसी तरह और भी प्रश्न है इस वीडियो में, बहुत सारे, करीब करीब हमने सौ डेढ़ सौ क्वेश्चन इस वीडियो में इंक्लूड किए हैं। ये पूरी की पूरी पीडीएफ आपको Telegram व्हाट्सएप पे मिलेगी। ज़्यादा समय हमारे पास है नहीं और टाइम आप लोगों का वेस्ट ना हो, इसलिए मैंने सोच लिया है कि ये पूरी की पूरी पीडीएफ आंसर सहित हम आपको Telegram व्हाट्सएप पे डाल देंगे, तो वहाँ पे डाउनलोड करके आप तैयारी कर लीजिएगा। आप एक फंडा ज़रूर बनाइएगा, ये आपका अपना ही चैनल है success2u, तो सबसे पहले आपको सब्सक्राइब कर लेना है, उसके बाद वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है, WhatsApp Group मिलेगा उससे ज्वाइन हो जाइएगा। ग्रुप पे ज्वाइन होने के बाद आप हमें पर्सनल मैसेज कर दीजिएगा कि सर हमें भी Fourth semester physical education and yoga यानी को करिकुलर सब्जेक्ट का महासंग्राम पीडीएफ चाहिए तो हम आपको ये मैसेज करेंगे तो हमको आपको तुरंत सेंड कर देंगे, ठीक है। तो इस प्रकार तैयारी कर लीजिएगा और एक मॉडल पेपर भी हमारे पास है, वो भी आपको सेंड कर देंगे, तो आपकी हेल्प ज़रूर हो जाएगी। और बाकी आप सभी प्रश्नों का उत्तर देकर आइएगा। सभी प्रश्न का उत्तर इसलिए बोल रहा हूँ, किसी भी प्रकार की कोई माइनस मार्किंग तो है नहीं, तो इसलिए बिंदास देकर आइए। और जिस भी प्रश्न का उत्तर नहीं मालूम होगा एकदम से, उसमें लास्ट वाला ऑप्शन जरूर सेलेक्ट करिएगा, उपयुक्त में से सभी या फिर इनमें से सभी या फिर इनमें से कोई नहीं, यही वाला सेलेक्ट करिएगा, लेकिन जिस भी प्रश्न का उत्तर ना मालूम हो आपको, ठीक है। बाकी ऑल द बेस्ट, जय हिंद।